मुझे खुशी है कि jammu kashmir के नौजवान अपने प्रदेश के विकास के लिए, jammu kashmir के लोगों के विकास के लिए बड़ी संख्या में सामने आ रहे हैं। ये हमारे युवा ही हैं जो jammu kashmir में विकास की नई गाथा लिखेंगे। इसलिए आज इस प्रदेश में रोजगार मेले का आयोजन बहुत विशेष हो गया है। साथियों, विकास की तेज गति के लिए हमें नई अप्रोच के साथ, नई सोच के साथ काम करना ही होता है। jammu kashmir अब नई व्यवस्थाओं में, पारदर्शी और संवेदनशील व्यवस्थाओं में निरंतर विकास को आगे बढ़ा रहा है। मुझे बताया गया है कि प्रदेश में 2019 से लेकर अब तक करीब करीब तीस हजार सरकारी पदों पर भर्ती हुई है। इनमें से करीब बीस हजार नौकरियां तो बीते एक डेढ़ साल में ही दी गई हैं। मैं वाकई कहता हूं कि बहुत ही स्वागत योग्य है, अभिनंदन योग्य है। मैं विशेष रूप से jammu kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर भाई मनोज सिन्हा जी और उनकी पूरी टीम को, प्रदेश प्रशासन की पूरी टीम को हृदय से साधुवाद देता हूं। योग्यता से रोजगार, योग्यता से रोजगार के जिस मंत्र को लेकर वो चले हैं, वो प्रदेश के युवाओं में नया विश्वास पैदा कर रहा है। साथियों, पिछले आठ वर्षों में रोजगार और स्वरोजगार को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने अनेक कदम उठाए हैं। 22 अक्टूबर से देश के अलग-अलग हिस्सों में आयोजित हो रहे रोजगार मेले इसी की एक कड़ी है। इस अभियान के तहत केंद्र सरकार द्वारा पहले चरण में अगले कुछ महीनों में 10 लाख से ज्यादा नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। और जिस प्रकार jammu kashmir जैसे विभिन्न राज्य भी इस अभियान से जुड़े हैं, रोजगार मेले से जुड़े हैं, ये संख्या और ज्यादा बढ़ने वाली है।
jammu kashmir में रोजगार बढ़ाने के लिए हमने यहां business एनवायरनमेंट का भी विस्तार किया है।